Welcome to AJITKr. आज के इस वीडियो में हम लोग संख्याओं को shabdon me likhna सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक संख्या दिया गया है और जो संख्या में सबसे पहले आता है पीछे की साइड से उसको कहते हैं इकाई। इकाई के बाद आता है उसको बोलते हैं दहाई। दहाई के बाद आता है सैकड़ा। सैकड़ा के बाद हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, इस तरह से आगे आते जाता है करोड़, दस करोड़ आगे। और देखिए हम लोग संख्या में क्या करते हैं, सबसे पहले एक दो तीन, तीन अंक के बाद कॉमा लगाते हैं, फिर इसके बाद एक दो, दो अंक के बाद दो अंक के बाद दो अंक के बाद, इस तरह से आगे बढ़ते जाता है। अब चलिए हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो यहाँ पर पहला है तीन सौ पच्चीस। तो देखिए तीन सौ पच्चीस को हम लोग shabdon mein kaise लिखेंगे कि यहाँ पर देखिए क्या है, तीन सौ इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के स्थान पर क्या है तीन, तो यहाँ पर लिखेंगे तीन और ये सैकड़ा के स्थान पर है इसलिए यहाँ पर लिखें सौ। देखिए तीन सौ है तो यहाँ पर तीन सौ को लिख दिए। इसके बाद क्या है दो और पाँच पच्चीस, तो यहाँ पर लिख दिए पच्चीस। देखिए तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस हो गया सेम। इसके बाद दूसरा है आठ हज़ार एक सौ निन्यानवे। चलिए इसको भी देखते हैं। देखिए यहाँ पर हज़ार की जगह पर आठ है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, हज़ार के जगह पर आठ है तो यहाँ पर लिख दिए आठ हज़ार, आठ हज़ार हो गया। इसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के स्थान पर क्या है एक है तो यहाँ पर लिख दिए एक सौ, एक सौ यहाँ पर सौ के स्थान पर एक है इसलिए एक सौ। इसके बाद है नौ और नौ, ये क्या होता है निन्यानवे, तो यहाँ पर लिख दिए निन्यानवे। देखिए आठ हज़ार एक सौ निन्यानवे, आठ हज़ार एक सौ निन्यानवे सेम हो गया। इसके बाद यहाँ पर तीसरा है इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार, दस हज़ार बीस। देखिए हज़ार के जगह पर यहाँ पर दस है तो यहाँ पर लिख दिए दस हज़ार, दस हज़ार है दस हज़ार को लिखे। और यहाँ पर सौ में कुछ नहीं दिया, सैकड़ा के स्थान पर जीरो है तो यहाँ पर भी सौ नहीं लिखे हैं। इसके बाद देखिए दो और जीरो बीस है तो यहाँ पर लिख दिए बीस, दस हज़ार बीस। देखिए दस हज़ार बीस। इसके बाद यहाँ पर चौथा संख्या है इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार लाख, पाँच लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह। इसको शब्द में लिखना है। देखिए यहाँ पर इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार लाख, लाख के स्थान पर यहाँ पर है पाँच, तो यहाँ पर लिख दिए पाँच लाख। देखिए पाँच लाख है तो पाँच लाख लिख दिए। इसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार, दस हज़ार यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है तैंतीस हज़ार, तो देखिए यहाँ पर लिख दिए तैंतीस हज़ार। इसके बाद सौ के जगह पर क्या है नौ है तो यहाँ पर लिख दिए नौ सौ।
और एक और छः क्या होता है? सोलह। तो यहाँ पर लिख दिए सोलह। देखिए हो गया पाँच लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह। यहाँ पर मिलाइए पाँच लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह, सेम हो गया। इसके बाद रहा लास्ट क्वेश्चन, इसको हम लोग शब्द में कैसे लिखेंगे कमेंट में बताइएगा। और यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।